आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें। इस वाले वीडियो का जो टॉपिक है वो है Devraj INDRA भाग एक। तो मैं इसमें जो वेदों में वर्णित जो, जो वैदिक देवता हैं उनमें जो सबसे प्रमुख देवता हैं इंद्र देवता, जिनको Devraj INDRA कहा जाता है, उनके बारे में मैं कुछ वर्णन करूंगा। और वो जो वर्णन होगा वो मैं जो सामवेद है इसमें जो पूर्वार्चिका जो है उसका जो चैप्टर वन है उसमें जो पर्व दिए हैं, चार पर्व दिए हैं, अग्नि पर्व, इंद्र पर्व और पवमान पर्व और अरण्य पर्व। इन चार पर्वों में जो दूसरा पर्व है इंद्र पर्व, उसमें जो वर्णित इंद्र देवता के बारे में जो भी जानकारियां हैं वो आप लोगों के सामने प्रस्तुत करूंगा। तो इसमें ये जानना है, ज़रूरी है कि इंद्र देवता के बारे में मैं क्यों ऐसा बता रहा हूँ। इसके पहले आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने अग्नि देवता के बारे में कई वीडियो बनाए, उसके बाद पवमान सोम देवता के बारे में कई वीडियो बनाए। तो अब उसी कड़ी में मैं Devraj INDRA के बारे में कुछ वीडियो बनाने जा रहा हूँ। उसी में से ये पहली कड़ी है। वो इसलिए कि ये जो सबसे अधिक सूक्त ऋग्वेद में, यानी कि करीब 250 सूक्त करीब इंद्र देवता के हैं, सबसे अधिक सूक्त हैं किसी भी देवी देवता में सबसे अधिक सूक्त जो है वो इंद्र देवता के हैं। ये जो वेदों में जितने भी देवता हैं उनमें सर्वप्रमुख देवता हैं। ये, ये क्या है कि इनकी जो महत्व है उनके बारे में तो अभी जब मैं आपको जानकारियाँ दूंगा आपको समझ में आ जाएगा ये कि ये जो है मुख्य रूप से कहना चाहिए कि जैसे कि मैंने भगवान सोम देवता के बारे में बताया था कि वो कॉस्मिक फ्लो के एक रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि जो पोषण के तत्व पूरे संसार में जो धाराएं बह रही हैं उनको, उनको समझ लीजिए कि वो सोम देवता उनको कहा गया है। उसी तरह से संसार में जितनी भी संगठन शक्तियां हैं उनको रिप्रेजेंट किया करते हैं वो इंद्र देवता करते हैं। देखिए संसार में दो शक्तियां चल रही होती हैं, एक आपको जोड़ने की, एक दूसरा को तोड़ने की शक्तियां चल रही होती हैं। एक शक्ति होगी जो कि संगठन करेगी, सबको मिलाएगी, दूसरा करेगी विखंडन कर देगी या विघटन कर देगी। ये दो शक्तियों का कन्फ्लिक्ट पूरे संसार में चल रहा था, उसी से पूरी दिव्य लीला चल रही होती है। आगे कभी किसी वीडियो में मैं इस बारे में और चर्चा करूंगा। तो उसमें से जो संगठन शक्ति है उसको जो है रिप्रेजेंट करते हैं इंद्र देवता।
यानी कि ये जितनी विघटनकारी शक्तियाँ होती हैं, उनको, उन शक्तियों को विनाश करते हैं और उन विघटनकारी शक्तियों को विनाश करके जो एक संगठन की शक्ति लाते हैं। अब ये साधनात्मक दृष्टि से क्यों वो उपयोगी है? जब इनका मैं साधनात्मक पक्ष बताऊंगा, इंद्र देवता के सूक्तों का कहाँ एप्लीकेशन होता है, तो उन वीडियो में बात आएगी ये। लेकिन आप ये समझ लीजिए कि जैसे कि हमारे शरीर में जो प्राण हैं, कितने प्राण हैं उनकी संख्या मत गिनिए, लेकिन ये बहुत सारे प्राण हैं और विभिन्न नाड़ियों के अंदर में वो प्रभावित हो रहे हैं। अगर उनमें संगठन आ जाए, यानी कि एक तरीके की एक रूपता सी आ जाए, तो समझ लीजिए कि कुंडली जागरण होना या आध्यात्मिक उन्नति होना बहुत आसान हो जाता है। और अगर उसी में विघटन आने लग जाए तो पूरी शरीर का भी छिन्न भिन्न हो जाएगा, ज़िंदगी का भी छिन्न भिन्न हो जाएगा, हर तरीके से विघटन ही विघटन होता चला जाएगा, हर स्तर पे होगा वो। तो जहाँ अगर विघटन की बात आ रही है तो उसको काउंटर करने के लिए, उससे बचने के लिए जो इंद्र देवता के सूक्त बहुत ही उपयोगी होते हैं। ये तो एक मेन बात है जिसकी वजह से, क्योंकि मैं ये जो सारा चैनल है ये पूरा साधना साधकों के लिए है और साधनात्मक जानकारियों को मैं दे रहा हूँ यहाँ पे, इसलिए जो साधना में उपयोगी किस किस की साधनाएं हैं उन्हीं पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, जिससे कि समझ में आए कि किस कौन सी चीज़ों को हमको छोड़ना है, कौन सी चीज़ों को पकड़ना है, तभी साधना में आगे बढ़ा जा सकता है। तो अब आगे बढ़ते हुए मैं जो है इनकी जो Indra Parva है जो कि सामवेद में दिया हुआ है, उसके में जो इंद्र देवता के बारे में जानकारी है वो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। सर्वप्रथम ये कि ये धन देते हैं और धन देके आनंदित करते हैं। ये व्रत जो है राक्षस, उसको ये समाप्त कर देते हैं। अब व्रत राक्षस क्या होता है, एक तरीके का अवरोध समझ लीजिए। अब मैं उसको कई तरीके से मैं विश्लेषण कर सकता हूँ, बहुत करूँगा तो लंबा हो जाएगा वीडियो, लेकिन सूक्ष्म रूप से मानिए कि जो भी जीवन में अवरोध है वो अवरोध अगर आ रहे हैं तो इसका मतलब हमारी जो शरीर में प्राण जो जहाँ पे भी विचरण कर रहे हैं उन नाड़ियों में भी कहीं भी अवरोध आ गया है। अब वो अवरोध के कई स्तरों में आ सकता है। से मान लीजिए कि अगर पूरे संसार के वातावरण में आ गया अगर वो, तो वो जो जो वर्षा होती है उसको अवरोध रोक देगा। तो जो वर्षा को जैसे अवरोध रोक रहा है उसको प्रतीक के रूप में एक व्रत असुर कहा गया है, जो कि वास्तव में भी होता है। लेकिन ये समझना चाहिए जो भी अवरोध है कोई ना कोई रूप से जीवन में जो कि सही काम को रोक रहे हैं अगर, तो असुर ही हैं वो। उनको समाप्त करने का नहीं, अवरोधों को समाप्त करने का काम Devraj INDRA का है। ये मेरी यहाँ पे एक टिप्पणी है। तो ये मैंने जो ये इसमें है कि ये Indra Parva में कि ये व्रत हंता है, ये व्रत जो है राक्षस है उसको समाप्त कर देते हैं। और ये अपने साहस, बल और सामर्थ्य के कारण जो है ये प्रसिद्ध हुए हैं। और चूँकि अवरोध कर, दूर कर देते हैं खासतौर पर वर्षा के समय में, तो इसलिए वर्षा कराने में उनका बहुत बड़ा योगदान होता है। इस कारण अपने कर्मों के कारण जो है ये और साहस के कारण, वीरता के कारण ये पूरे संसार में विख्यात हैं, ऐश्वर्य संपन्न है, Devraj हैं। समझ लीजिए कि आप जो देवों का जो लोक होगा वहाँ पे उनके राजा हैं, तो ऐश्वर्य इनके पास है, शक्तिशाली हैं। इनका मेन काम क्या है? मानव की रक्षा करना। अब जो मानव एक है, दूसरा है दानव। अब दानव के बारे में क्योंकि वो इनविजिबल वर्ड की बात हो जाएगी, उसके लिए अलग से मुझे वीडियो में बताऊंगा। मतलब समझ लीजिए कि जो मानव होते हैं उनकी वो रक्षा करते हैं, और जिस कारण से जो भी जो दुष्ट होते हैं उनको नष्ट कर देते हैं। वो हमेशा चूँकि युवा रहते हैं, स्फूर्तिवान रहते हैं, और जो है हमेशा जो उनके जो साधक होते हैं वो हमेशा वो जो है मतलब इंद्र देवता के मित्र बने रहते हैं वो। और वो उनके अनुग्रह से क्या होता है, कृपा से जो राक्षस होते हैं, दिन में हो रात में कहीं हो, वो नष्ट हो जाते हैं। पहले तो भाग ही जाते हैं, और अगर वो नहीं गए तो उनको इंद्र देवता नष्ट कर देते हैं। तो इसलिए वो सारे जो मनुष्यों का जो जीवन होता है उसको संरक्षित करते हैं, शत्रुओं को जो है उनको विनाश कर देते हैं। अब शत्रु का मतलब विकार भी होता है, ये भी ध्यान रखना चाहिए। रोग भी, ये भी शत्रु है, विकार भी शत्रु है। तो उसके अलावा जो ये नहीं मानना चाहिए कि कोई व्यक्ति ही शत्रु होगा। इनविजिबल वर्ल्ड में बहुत सारे शत्रु होते हैं, तो उन शत्रुओं का भी विनाश कर देते हैं वो। जीवन में जितने भी संग्राम होते हैं, युद्ध होते हैं, उनके अंदर में वो हमेशा अपने साधकों की मदद करते हैं और सबको आश्रय देते हैं, अपने साधकों को आश्रय देते हैं। जो विश्व भर में जितने भी वो होते हैं, जो द्वेष करने वाले प्राणी होते हैं, घृणा फैलाने वाले लोग, विघ्न कर, पैदा करने वाले लोग, इस प्रकार के जो दुष्ट प्रवृत्ति के लोग होते हैं, उनको वो नष्ट कर देते हैं और वैभव जो है अपने साधकों को प्रदान करते हैं।
और जो जो कि वो मनुष्यों के संरक्षण के लिए उनका मेन कार्य है तो इसलिए वो अपने जो साधक होते हैं उनकी कामनाओं को भी जानते हैं, वो उनको भी पूरा करने में मदद करते हैं। युद्ध क्षेत्र में भी अगर होगा व्यक्ति उनका साधक तो शत्रुओं से विजय दिलाते हैं। वो अत्यंत ही सामर्थ्यवान है और जो जितने भी मतलब आप समझ लिए कि जो असुर होंगे उनके लिए काल के समान है वो। कर्म करने में उनका कोई मुकाबला नहीं है, असंख्य प्रकार के वो काम कर सकते हैं। तो ये सारी जो क्षमताएं वो अपने उनके साधकों में भी आ जाती हैं। सौंदर्य के भी देवता हैं वो, तो उसी तरीके से सौंदर्य भी देते हैं, मतलब एक चार्म देंगे अपने साधक को, जरूर देंगे, जरूर देंगे। सृष्टि का संचालन करने में उनकी प्रमुख भूमिका है। वो सुखकारी हैं, अन्न बल से युक्त जो भी ऐश्वर्य होता है वो प्रदान करते हैं और इस प्रकार साधकों के जीवन को सुखी बनाते हैं। तो अभी तो मैं इस वीडियो के लिए इतना ही पर्याप्त है। आगे आने वाले वीडियो में कुछ और मैं इंद्र देवता के बारे में बताऊंगा। आशा करता हूँ कि आपको ये सब जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।